के संस्कृत में कारक साथ प्रकारक की होते हैं जिसमें आज हम अपादान कारक पढ़ेंगे वीडियो शुरू करने से पहले एक बार हम अपादान कारक के सुत्र देख लेते हैं अपादान कारक जिसमें 14 सुत्र है जिसका पहला सुत्र है धुर्वं पाई अपादानम दूसरा सुत्र है भित्रानाम भे हेतु तीसरा सुत्र है वारणा थना भिपसित है चोथा सुत्र है पराजेर सोड़ है पाँचवा सुत्र है अंत्रधो येना दर्शन मिछंती छटा सुत्र है आख्यात परियोगे सात्वा सुत्र है जनती कर्तु है प्रकती आटवा सुत्र है भुव प्रभूष्च नोवा सुत्र है लिव लोपे कर्मनिया धी करणे चैर दसवा सुत्र है यतशाधुर काल निर्मानम तत्र पंचमी ग्यारवा सुत्र है अन्यरा दिते रेत दिख शब्द यूत्र पदा जा ही युकते बारवा सुत्र हैं पंचमा पाड परीभी अत्वा आंग मर्यादा वचने तेरवा सुत्र हैं पंचमी विभकते चोदवा सुत्र हैं पृतक नाना वीना योगी अपी दितिया दितिया गाइस इन सुत्रों के अलावा अपदान करके जितने भी सुत्र हैं वो आप हमें comment box में बता सकते हैं हम उनको next video में करवाएंगे So guys let's start video Video शुरू करने से पहले Guys अभी तक आपने हमारी YouTube channel Mission Study को subscribe नहीं किया है तो subscribe कर लेजे Like and share कर लेजे And don't forget to press the bell icon So guys let's start video आज का हमारा कारक है अपादान कारक जिसका पहला सुतर है धुरूवम पाए अपादानम इसका आर्थ देख लेते हैं अपादान अवधी सूचक है अपादान केसा है तो अपादान है धुरूवम पाए अपादानम इसका आर्थ है कि अपादान अवधी सूचक है यहाँ पतन किरिया होने की कारण यह संग्यक है अतय विर्क्ष की अपादान संग्या होती है जिसे उधारन देख लेते हैं पहला उधारन है विक्षात पत्रम पतती विर्क्ष से पत्ते गिरते हैं यहाँ धुर्वम पाय अपादान सुत्र से पतन किरिया की होने की कारण यह संग्यक है और अतय विर्क्ष की अपादान संग्या होती है इसलिए धुर्वम पाय अपादान सुत्र से विक्षात पतम पतंती में पंचमी विवक्ती का पर्योग हुआ है दूसरा सुत्र है बित्रा नाम भेय हेतू इसका अर्थ देख लेते हैं भेय और रक्षा अर्थ वाली धातूओं में भेय के कारण पंचमी होती है बित्रा था नाम भेय हेतू इसमें दो अर्थ दिये गए हैं पहला है भेय और दूसरा है रक्षा इन दो अर्थों वाली धातूं में भय के कारण पंचमी होती है उधारन देख लेंगे पहला है ऐसा जनात कश्य भयम नजायती दूसरा है भालक से हाथ विभेती भालक से ही से भय करता है या फिर डरता है हमार सुतिता भित्रा थाना भय है तू भय और रक्षा अर्थ वाली धातूं में भय के कारण पंचमी होती है अब जिससे की पहला जो उधारन था वह था ऐसा जनात कश्य भयम नजायती इसमें भयम पहली अर्थ हो गया और दूसरा है बालक से हाथ विभेती जो बालक है वो से भय करता है दरता है इसमें दोनों अर्थ वाली भय और विभेती का प्रयोग किया है तीसरा सुतर है वारन अर्थ ना भी इपसित इसका अर्थ देख लेते हैं जिस स्वस्तु से किसी का वरन किया जाता है अर्थात हटाया जाता है उसमें पंचमी विभक्ती आती है अब वारण अर्थ वाल धातू के लिए कहा गया है कि वारण अर्थ अर्थात वरण किया जाता है अत्वा हटाया जाता है उसमें भी पंच्वी विवक्ति आती है इसका उढ़रन देख लेते हैं, ये विब्योग गाई वारती छेत्र, दूसरा है papatण निवारती, यानि पाप से हटाया जाए, मुक्त किया जाए, इसमें वारती, वारती का मतलब होगा, हटाना, वरन करना, ये दो अर्थों में इसका प्रियोग होगा, ये विब्योग गाय वारती चेत्र है उसमें गाय को वारती हटाते हैं। दूसरा था पापात निवारती। पाप से निवारन करते हैं, मुक्ति दिलाते हैं। चोथा सुत्र है पराजेर सोड़ है। इसका अर्थ देख लेते हैं परापुर्वक जिस धातु के परियोग में जो ऐसा ही होता है। उसकी अपादान संग्या होती है। अब परा जो धातु है उसकी प्रियोग में अगर ऐसा ही होगा तो उसकी अपादान संग्या होगी। अपादान का मतलब है पंच्मी विवक्ति का प्रियोग होगा। इसका उधारत अध्यनात परा जयते। यान की प्राजित करता है इसलिए सत्रुन प्राजेत यान की प्राख धातु से पहले साइकोन सत्रु है। इसलिए यहाँ पर अपादान संग्या होती है और पंच्मी विवक्ति का प्रियोग होता है। पाज़ो सुत्र हैं अंतर्धो येना दर्शन मिच्छती। इसका आर्थ देख लेते हैं जब कोई अपने को छिपाता है तब जिससे छिपाता है वह अपादान होता है जैसे मार्तु निक्यते क्रिश्ण। अंतर्धो येना दर्शन मिच्छती। इसका आर्थ है कि जब कोई अपने को छिपाता है तब जिससे छिपाता है वह अपादान होता है जैसे मार्तु निक्यते क्रिश्ण। यानि कि मातत ही उन्होंने क्रिश्ण को छिपाया। च्छटा सुत्र है आख्यात प्रियोगे। इसका आर्थ दिख लेते हैं आख्याता अर्थात आचारे व्याख्याता आख्याता का मतलब यहां पर है आचारे और व्याख्याता से उप्योग नियम पूर्वक विद्याग्रेंड नियम पूर्वक विद्या चर्चा करने पर पंचमी विवक्ति का प्रयोग करना है सात्वा सुत्र है जनती करतु है प्रकति इसकार्थ देख लेंगे जनी, उत्पत्ती, जिससे कोई वस्तु उत्पन हो उसमें पंचमी विवक्ति होती है जनी, उत्पत्ती, इन दो शब्द जो है इनके कोई वस्तु उत्पन होती है होती है तो उसमें पंच्वी विवक्ती होती है उधारान देख रहते हैं ब्रहमन प्रजा प्रजायनते ब्रहमन लिखा हो था तो ब्रहमन प्रजा प्रजायनते ब्रहमन जी से समझ प्रजा उत्पन होती है एक बार फिर से देखेंगे सात्वी सुत्र को जन्ती कर्तु प्रकती इसका आर्थ है जनी उत्पति इन दो शब्दों में जिसे कोई वस्तु उत्पन होती है उसमें भी पंच्मी विवक्ती होती है अब उधारनता हमारा ब्रह्मा प्रजा प्रजयंते ब्रह्मा जी से समस्प पर जा उत्तन हो रही है उत्गन के लिए होने के कारण जहां पे अपदान संग्या होगा इसमें पंश्मी विवक्ति का अपादान होता है प्रकाश में आना उत्पन होने वाला का अपादान होता है उधारन है हीमवत गंगा प्रभवती एक बार फिर से दिखेंगे आठवी सुत्र को भुवय प्रभुवशत अर्थाथ प्रभव प्रकाश में आना उत्पतिस्तान भुवय उत्पन होने वाला क यहं उत्पन होने वाला यहां की उत्पन को नहीं है ही मालिय था उससे जो बर्फ होती थी इसलिए ही का मतलब यहीं वेति कोदे उत्पन होने वाला है हीमवत और गंगा प्रभावती ही में वत से गंगा प्रकाश में आ रही है नुवा शुत्र है लियब लोपे कर्वणियां अधिकरणे चर इसका अर्थ देख लेंगे पुर्वकालिन किरिया का अर्थ व्यक्त करने के लिए उस किरिया के कर्म और अधिकरण में पंच्मी विबक्ति होती है पुर्व कालिन किर्या का आर्थ व्यक्त करने के लिए उस किर्या के करम और अधिकरने पंच्वी विवक्ती होती है उधारन है मंचात पश्यती जनान मंच के लोगों को देखता है इसमें मंच आगत्य के स्थान पर मंचात हुआ है अब मंचात की जगह आप देखेंगे कि मंचात है इसमें पंच्वी विवक्ती तो है पश्यती जनान मंच के लोगों को देखता है अब यहाँ पर प्रयोग है पुर्व कालिन किर्या होगा यहाँ पर मंचात की जगह होता मंच आगत्य है मन्च आगत्य पशत्यती जनान मन्च के लोगों को देखता है लेकिन यहाँ पे मन्चात का प्योग हुआ है क्योंकि मन्चात में भी पंचमी वक्ती होती है लेकिन हमारा सुत्र कहता है कि पुर्व कालिन केरिया का अर्थ व्यक्त करने के लिए उस किर्या के करम और अधिकरण में पंचमी वक्ति होती है दसवा सुतर है यतश दावल काल निर्मानम तत्र पंचमी इसका आर्थ देख लेंगे यदि किसी समय या इस्तान से किसी दूसरी समय या इस्तान का अंतर बताया जाए तो उस सब्द में पंचमी विबक्ती होती है जैसे उधारन देख लेंगे वसंतार अंभ्यात गिस्मारम दिया सयू अब बोला गया था कि मतलब सुतर कहा रहा है यदि किसी समय या स्तान से किसी दूसरी समय स्तान का अंतर बताया जा रहा है यहनकि वसंतारम से गिस्मारम का जो अंतर बताया जा रहा है दिया सयो अंतर है वो बताया जा रहा है इसलिए इस शब्द में उधारन में ही पंचमी विबक्ती है एक बाद फिर से दिखेंगे यतस धाव यतस शाच दुएकाल निर्मानम तत्र पंचमी इसका आर्थ है कि यदि किसी समया इस्तान से किसी दूसरी समया इस्तान का अंतर बताया जाए तो उस सब्द में पंचमी विबक्ती होती है उधारन था कि वसंतारम भाद गिस्मारम इनकि वसंतारम से ही गिस्मारम होता है इनमें आंतर बताया गया वसंद आरब में और गिसम आरब में आंतर बताया गया है ग्यारवा सुतर है अन्यारादिते रत्र देख शब्द यूतरप दाजाही युक्ते इसका आर्थ है इतर आरात रिते पाक आही परत्यांत या जिसके अंत में अच्छू तथा आच हो तो पंचमी होती है अब हमें पांच शब्द प्राफ्ट हुए यहां पे पहला है इतर दूसरा है आरात तीसरा है रिते पाक छोता है आही पांच हो परत्यांत यह परत्यांत का मतलब होगे जिसके अंत में अब ये पाच शब्द हैं इसके अंत में अच्छू तथा आच हो तो पंचमी विभक्ती होती है उधारान देख लेंगे पहला है सुर्यात अन्य इतर इतर जो यहां पर प्रयोग हुआ है इस वज़े से यहां पर अपदान संग्य होकर पंचमी विभक्ती का प्रयोग हुआ है दूसरा था ज्यानात रिते कुत्र सुखम ज्यानात रिते कुत्र सुखम इसमें रिते का प्रयोग हुआ है इस शब्द के कारण अपादान संग्या होकर पंच्वी विवक्ति का प्रयोग हुआ है तेसा है ग्रामात प्राग ग्रामात प्राग इसमें भी प्राग शब्द का प्रयोग हुआ है प्राग के कारण अपदान संग्या होकर इसमें पंच्विवक्ति आती है चोथा सुत्र है भारताद दक्षिनाही समुद्र भारताद दक्षिनाही जो इसमें यूज़ है आही शब्द के कारण अपादान शंग्य होकर इसमें पंचिमिश भक्ती आती है ये चार सुत्र है इसमें इतर रितेई प्राक और आही इन चार शब्दों और इतर आरात, रितेई, पाक, आही, प्रत्यांत ये 6 शब्द हो गए, सोरी मैंने 5 लिए थे पहले अब ये 6 शब्द है ये 6 शब्द है, पहला था इतर, दूसरा था आरात, तीसरा था रितेई, चोथा था पाक, पाँचवा था आही, छटा था प्रत्यांत इनके अंत में अच्छु या आच हो तो पंच्मी होती है बारवा सुत्र है पंच्मीया पाग परीभी और अथात आंग्मिया और यादा वचने इस सुत्र के दो अर्थ बता हैं सोरी दो ही नाम है अलग अलग है पहला नाम था पंच्मिया पाग परीभी दूसरा था आंग मर्यादा वचने इसका आर्थ देख लेंगे आज अब स्वतंतर रूप से प्रियुक्त हो तथा इसका अभिप्राय मर्यादा अर्थात सीमा अभिविदी अर्थात व्यापती हो तो इसका प्रियुक पंचमी पूर्वक होगा एक बड़ फिर से देखेंगे पंचमिया प्रिवि अथवा आंग मर्यादा वचने इसमें आज अब स्वतंतर रूप से प्रियुक्त हो इसमें आज जो शब्द है वे अगर स्वतंतर रूप से हो इसका अभिप्राय मर्यादा अर्थात सीमा और अभिवेधी अर्थाद व्याप्ती हो तो इसका पर्योग पंची पुरवक होगा उधारण है पहला आमुक्ते संसार मुक्ती होने तक संसार लगा है दूसरा है आसकलात ब्रह्मा ब्रह्मा शकल में है इसमें आशब्द का प्रयोग हुआ है और वो अभी मुक्त है पुरियुक्त रूप से यानकि अलग हुआ है स्वतंत रूप से पृिक्त हुआ है आ जो है और आ मुक्ति होने तक संसार लगा है और दूसरा उधारण है आ शकलार ब्रह्मा ब्रह्मा शकल में है तेरवा सुतर है पंचमी विभक्ति दो वस्त्व के प्रितक होने में पंचमी विभक्ति होती है पंचमी विभक्ति यानिकी अपादान जो कारक है अपादान कारक में पंचमी विभक्ति होती है पंच्मी विभक्ति दो वस्त्व के प्रितक होने में ही पंच्मी विभक्ति होती है चौद्वा सुत्र है प्रितक नाना विना योगी अपी दितिया तितिया पंच्मी जो सुत्र है ये दितिया विभक्ति में तितिया करन कारक में और पंच्मी अपादान कारक इन तीनों कारकों में प्रिक्थोगा ज्यानात विना कथम सुकम ज्यान की विना कौन सा सुक है इसी के साथ आज का हमारा ये वीडियो कम्पलिट होता है थैंक्स पो वाचिंग फ्रेंड्स कीप एंस सपोर्टिंग गाइस